हलो इडिवन कैसे हैं आप सभी होपफुली आप सभी अच्छ होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूँ तो एक बड़ी न्यूज आ रही है एक तरीके से के CMA का रिजल्ट का बाने आला है का और रिजिस्ट्रेशन की डेट भी एक्टेंड हो गई है CMA इंचिटूट की तरप से तो जी हाँ CMA फांडेशन का रिजल्ट आज जब मैं यह वीडियो बना रहा हूं तो 9 अगस्त है आज आफ्टर नून तक आपको यह रिजल्ट देखने को मिल जाएगा इसके अलावा CMA के रिजिस्ट्रेशन की डेट जो है वो रिजिस्टर करा सकते है लेकिन एक चीज और बतादू के इंसिटूट कोशिश कर रहा है कि एक्जाम एस पर शड्यूल हो तो जन्वरी में जाने के चांसे थोड़े से कम हो रहे हैं हाले कि दिसेंबर में थोड़े आगे जा सकते हैं बट यह सोच करके डिसीजन आप कहीं ना ले कि जन्वरी में एक्जाम होंगे इसलिए मुझे दिसेंबर के अपॉर्डिंग में प्रिपेर करना है तो अगर आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है तो रजिस्टर अभी करवा के भी आप जो है जून में एक्जाम दे सकते हैं बोध ग्रूप और इंटरमेडियेट को हलवा ना समझे कि बहुत आसान होता है ऐसा कुछ भी नहीं है फाउंडेशन और इंटर में बहुत ज़्यादा फरक होता है डिफरेंस डेमो क्लास के लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ वाँ देख भी सकते हो नए बैचेस यहमें इंटरमेडियेट के चालू भी हो गए वहाँ से भी आपको पता चलेगा कि level of study कितना अच्छा हो जाता है explanation teachers की कितनी अच्छी और कितने अच्छे subjects यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं तो उन सभी को देखें, group 1 भी अगर कोई देना चाता है न तो उसमें 5 subject है, DT, IDT अपने आपमें अलग-अलग 2 subject है कि registration की date जो है 17 अगस तक extend हो गई है, तो आप 17 अगस से पहले-पहले register करवा सकते हैं exam जरूरी नहीं है कि January तक जाए, it may happen in the December, इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा, thank you very much